आज मैं आपके साथ एकदम अलग स्वाद में बनकर तैयार होने वाली दम आलू की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इस दम आलू की सब्ज़ी का बनने के बाद स्वाद एकदम लाजवाब आएगा। हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रियंका। एक बार फिर से kalpanakitchenmagic में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फिर चलिए दम aalu ki sabji को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस पर रखेंगे कढ़ाई और उसमें दो चम्मच घी ऐड कर देंगे। और घी के मेल्ट होते ही हम इसमें जीरा और हींग को डाल देंगे। जैसे ही जीरे से चटकने की आवाज़ आने लगेगी, हम इसमें दो हरी मिर्च और दो लाल सूखी मिर्च डाल देंगे। यहाँ पर हम कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। मैंने सौंफ और धनिया को मामजस्ते में कूट लिया है, अब हम इसे डाल देंगे। सौंफ और धनिया के हल्के से रोस्ट होते ही हम इसमें मेथी दाने को डाल देंगे। मैंने मेथी दाने को आधा घंटा पहले भिगो कर रख दिया था। ऐसा करने से मेथी दाने की सारी कड़वाहट बाहर निकल जाती है। और अब हम इन सभी चीज़ों को लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। खड़े मसाले हमारे अच्छे तरीके से रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें दो चम्मच बेसन डाल देंगे। बेसन को डालने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून लेंगे, ताकि बेसन का कच्चापन बाहर निकल जाए। बेसन हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें अपने बॉईल आलू डाल देंगे। मैंने यहाँ पर छोटे साइज़ के आलू को बॉईल किया था और इन्हें दो भागों में कट कर लिया है। आलू को कढ़ाई में डालने के बाद हम इन्हें एक से दो मिनट तक मसालों और बेसन के साथ अच्छे तरीके से भून लेंगे। आलू को दो मिनट भूनने के बाद हमारे एकदम बढ़िया रिपटमा आलू भुनकर तैयार है। अब हम इसमें अपने बाकी के मसाले ऐड करेंगे। एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक टेबल स्पून नमक। नमक को यहाँ पर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम इसमें एक टेबल स्पून तीखी लाल मिर्च डाल देंगे, एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर। मसालों को आलूओं में डालने के बाद हम इन्हें अच्छे तरीके से चलाते हुए मिला देंगे, ताकि जो भी मसालों का फ्लेवर है वो हमारे आलूओं में अच्छे तरीके से पहुंच जाए। आलू और मसाले आपस में अच्छे तरीके से मिल चुके हैं। अब हम इसमें दो कप पानी ऐड कर देंगे। पानी को सब्जी में डालने के बाद इसे अच्छे से मिला दें और फिर अपनी कढ़ाई का ढक्कन लगाकर हम इसे पाँच मिनट तक पका लेंगे। पाँच मिनट के बाद हम अपनी कढ़ाई का ढक्कन हटाएंगे और अपनी सब्जी को चेक करेंगे। और ये देखिए, पाँच मिनट के बाद सब्जी हमारी एकदम बढ़िया तरीके से बन चुकी है। अब हम इसमें एक टेबल स्पून अमचूर का पाउडर डाल देंगे। अमचूर पाउडर को डालने से हमारी सब्जी में अच्छे से खटास आ जाएगा, क्योंकि दम aalu ki sabji को बनाते टाइम मैंने इसके अंदर टमाटर और प्याज ऐड नहीं किए हैं। लेकिन इस सब्जी को बनाते टाइम मैंने जो इसमें मसाले ऐड करे हैं उनका फ्लेवर सब्जी में बहुत ही अच्छा आएगा। और अब हम सब्जी के ऊपर कस्तूरी मेथी को हाथों से क्रश कर कर डाल देंगे और साथ ही धनिया पत्ती ऐड कर देंगे। धनिया पत्ती को सब्जी में डालने के बाद हम अपनी गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और सब्जी को सर्व के लिए एक बर्तन में बाहर निकाल लेंगे।
इस प्रकार एकदम अलग स्वाद के साथ हमारी दम aalu ki sabji बनकर तैयार है। ये सब्ज़ी बनने के बाद पूरी और पराठों के साथ तो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो फिर आप एक बार इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाकर ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप इन्हें लाइक व शेयर करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना ना भूलें।